तो भाई जब Lenovo LOQ launch हुआ था तब हमने i7 13 generation के साथ 4060 वाला वेरिएंट रिव्यू किया था, जो 1,10,000 का चल रहा है आज की रेट में। और मेरे को कमेंट सेक्शन में बहुत लोगों ने बोला कि भैया जो लॉक है ना उसका जो 3050 है वो 6GB VRAM के साथ आया है, तो मंगाना तो बनता था। मेरे को ज्यादा डिमांड i5 12 generation वाली की मिली थी, लेकिन वो अरेंज नहीं हो पाया। मेरे पास AMD वाला वेरिएंट है Ryzen 7 के साथ, और भाई जो ये वाला वेरिएंट है ये आज की रेट में 85,000 के आसपास चल रहा है। तो 85,000 में क्या ये आपको लेना चाहिए, क्योंकि इसी प्राइस पॉइंट पे हमारे को 4050 वाले लैपटॉप भी मिल जाते हैं। ये 3050 6GB के साथ आता है, या फिर इस वीडियो में इसके 3050 6GB वाले की परफॉर्मेंस का अंदाजा लगा के आप सस्ता वेरिएंट लाइक i5 12 generation वाला भी आप देख सकते हो। तो अनबॉक्सिंग वगैरह को सीन है, यहाँ पे डब्बे में आपको एक लैपटॉप मिल जाएगा एंड साथ में एक 170 वॉट का पावर अडाप्टर मिल जाएगा। एंड लैपटॉप हमारे को भाई कुछ ऐसा मिल जाता है, पूरा का पूरा पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में है। एंड अगर ध्यान से देखोगे ना, पूरा एकदम Lenovo Legion और Lenovo IdeaPad Gaming का मिक्सचर टाइप का लैपटॉप है। ऊपर टॉप लिड हमारे को ऐसे प्लेन सिंपल मिल जाएगी, इधर Lenovo की ब्रांडिंग है, इधर लॉक की ब्रांडिंग हो रखी है, और यहाँ पे टॉप लिड फ्लेक्स हमारे को ऐसा ज्यादा नहीं मिलता। एंड लैपटॉप का वेट डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा है, एक हाथ से लिड ओपन हो जाती है। एंड यहाँ पे कीबोर्ड फ्लेक्स अगर आप देखोगे तो वो भी ज्यादा नहीं है। एंड जो इसका इंटीरियर का लुक है वो बिल्कुल Lenovo Legion जैसा है, थोड़ा बहुत अगर आप ध्यान से देखोगे ना। एंड इधर पीछे एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाएंगे, उसके ऊपर ब्लू कलर का डिजाइन बन रखा है, वेंट भी ब्लू कलर के हैं। राइट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट और पोर्ट्स मिल जाएंगे, लेफ्ट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट और पोर्ट्स मिल जाएंगे, बाकी सारे पोर्ट्स इसके पीछे की तरफ हैं। एंड मैक्सिमम लैपटॉप की लिड कुछ इतनी खुल जाती है 110 120 डिग्रीज के आसपास। एंड भाई इस लैपटॉप का वेट हैवियर साइड है, 2.4 kg का लैपटॉप है, पूरा फुल फ्लेजेड गेमिंग लैपटॉप वाला वेट है, कंधों पर जोर आएगा भैया देखो। एंड इस लैपटॉप के अंदर हमारे को मिल जाता है AMD Ryzen 7 7840HS processor, जो हमारा 8 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। और RTX 3050 हमारे को यहाँ पे मिल जाएगा, जो हमारा 6GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है, 95 what TGP के साथ ही आता है। और यहाँ पे 16 GB RAM मिल जाएगी DDR5 dual channel में 5600 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली। एंड मैक्सिमम 32 GB तक आप इसको अपग्रेड कर सकते हो, दो स्लॉट मिलते हैं इसके अंदर। एंड यहाँ पे 512 GB की Gen 3 SSD इसके अंदर मिलती है हमारे को। रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो। जिस प्राइस का लैपटॉप है इस प्राइस में भाई मैं Gen 4 expect कर रहा था, like 3000 Mbps read and write speed है भाई, 4000 5000 होनी चाहिए थी, 2023 चल रहा है, ये एक ड्रॉबैक लगा मेरे को। लेकिन हाँ, ये Gen 4 support करता है। यहाँ पे दो SSD के स्लॉट मिलेंगे, एक स्लॉट तो फुल साइज वाली SSD support करता है, लेकिन जो दूसरा स्लॉट है वहां पे मिनी साइज वाली SSD लगती है, जो ROG Ally वगैरह में, Steam Deck वगैरह में नहीं लगी होती। एंड कनेक्टिविटी के मामले में Wi-Fi 6 and Bluetooth version 5.1 हमारे को यहाँ पे मिल जाता है। और हाँ, MS Office आपको मिलेगा इसके अंदर, तो उसके लिए इधर उधर भागना नहीं पड़ेगा। <laughs> और इसका जो i5 12 generation वाला वेरिएंट है ना, वो आज की डेट में 75 to 78,000 के आसपास चल रहा है, ये 85 88 का है। और अगर इस लैपटॉप के प्रोसेसर को i5 12 generation के साथ साइड बाय साइड कंपेयर करोगे ना, तो भाई बहुत बड़ा डिफरेंस है। 7840HS काफी अच्छा खासा परफॉर्म करता है सिंगल कोर परफॉर्मेंस में भी एंड मल्टी कोर परफॉर्मेंस में भी 12450H के कंपैरिजन में, लेकिन प्राइसिंग में भी तो पूरा पूरा 10,000 का डिफरेंस है। और इस लैपटॉप में मिलता है हमारे को फुल साइज का keyboard, single colour backlit keyboard हमारे को इसके अंदर मिलेगा, व्हाइट कलर की लाइट है। FN plus space bar से हम इसकी कीबोर्ड की ब्राइटनेस को टॉगल कर सकते हैं एंड इसके कीबोर्ड की लाइट ऑफ भी कर सकते हैं। और अंधेरे में अगर आप इसको यूज करोगे तो आराम से यूज कर सकते हो। पास थ्रू लाइटिंग मिलते हैं, कुछ इतना हमारा कीबोर्ड ग्लो हो जाता है, जो कि सही लगता है। और बाकी टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया है। एंड यहाँ पे जो हमारे को ट्रैक पैड मिलता है वो भी मेरे को सही लगा। ट्रैक पैड का साइज बढ़िया है, फुली क्लिकेबल वाला ट्रैक पैड है, मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है एंड यूज करने में स्मूथ भी है। लेफ्ट साइड में हमारे को एक USB-C port मिल जाता है 3.2 Gen 2 वाला, जो कि Display पोर्ट 1.4 को भी सपोर्ट करता है, यानी कि Display Output आप ले सकते हो एंड Display Output RTX 3050 से मिलेगा एंड पावर डिलीवरी को भी सपोर्ट करता है, लेकिन 140 वॉट की पावर डिलीवरी सपोर्ट करता है। 140 वॉट का आपको PD charger खरीदना पड़ेगा अगर आपको इसका भारी भरकम 170 वॉट का चार्जर उठा के नहीं घूमना, टाइप सी से ही चार्जिंग। और साथ में हमारे को एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाता है। राइट साइड में हमारे को एक USB 3.2 Gen 2 type A port मिल जाएगा और एक शटर बटन भी मिल जाता है आपका वेबकैम ऑन ऑफ करने के लिए। और बाकी सारे पोर्ट्स हमारे को पीछे मिल जाते हैं। एक यहाँ पे पावर इनपुट का पोर्ट मिल जाता है, HDMI 2.1 का पोर्ट मिल जाएगा, यानी कि अप टू 8K 60 hertz तक आप कनेक्ट कर सकते हो। और इस HDMI से हमारे को RTX 3050 से आउटपुट मिलता है। RJ45 LAN port मिल जाएगा एंड यहाँ पे दो USB type A port मिल जाते हैं, एक 3.2 Gen 1 वाला है और एक 3.2 Gen 2 वाला है। और इस लैपटॉप में मिलती है हमारे को 15.6 इंचेस की फुल HD display, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1080 है। और ये हमारा IPS panel है, एंटी ग्लेयर वाली डिस्प्ले है। 345 निट्स की पीक ब्राइटनेस हमारे को यहाँ पे मिल जाती है। एंड बाकी कलर गैमेट यहाँ पे हमारा बेसिक है, 46% के आसपास NTSC मिल जाती है, जो 65% sRGB होती है हमारी। और ये डिस्प्ले आती है 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। तो अगर आप ई स्पोर्ट्स वगैरह भी लैपटॉप के डिस्प्ले पे खेलोगे तो आपको एकदम स्मूथनेस वाला आनंद मिलेगा। एंड डिस्प्ले को अगर कंक्लूड करूं तो यहाँ पे डिस्प्ले बेसिक वाली है, कलर ग्रेडिंग वाले टास्क इतने प्रिसाइजली नहीं कर पाओगे, वैसे कर तो सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्यूरेट कलर्स, मान लो क्लाइंट को कोई फोटो देनी है, कोई वीडियो देनी है, उसके अंदर कलर ग्रेडिंग करनी है, तो उसमें कोई गलती ना हो तो वो इसकी डिस्प्ले पे आप मत करना। बाकी ब्राइटनेस बढ़िया है भाई, यूजुअली ब्रांड्स 250 300 निट्स की ब्राइटनेस देते हैं, ब्रांड ने 350 निट्स क्लेम किया है एंड 345 निट्स निकल के आई भी है। और ब्राइटनेस भाई सीरियसली बढ़िया है, जिस प्राइस का ये लैपटॉप है यूजुअली इतनी मिलती नहीं है। एंड यस, इसकी इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट आप चेंज कर सकते हो। इसके अंदर MUX Switch मिलता है, Lenovo Vantage software के अंदर आप जाओगे, GPU working mode हमारे को यहाँ पे मिलेगा, जिसके अंदर हाइब्रिड मोड भी है, iGPU only mode भी है, हाइब्रिड ऑटो मोड भी है एंड डेडिकेटेड GPU mode भी मिल जाएगा। तो अगर आप इसको डेडिकेटेड GPU mode पे करोगे तो इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट आपका RTX 3050 से मिलेगा, जिसके अंदर आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी। डिस्प्ले डायरेक्टली GPU से रेंडर होती है, लेकिन DGPU mode पे भाई बैटरी बैकअप कम मिलेगा। अगर आपको बैटरी बैकअप ज्यादा चाहिए तो iGPU only mode पे आप यूज करो, उसके अंदर थोड़ी परफॉर्मेंस कम मिलेगी बट बैटरी का बैकअप बढ़ जाएगा। और जब Lenovo Vantage की बात चली रही है, यहाँ पे आपको कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। पहले पेज पे सारी की सारी मॉनिटरिंग है, इधर थर्मल मोड मिल जाएंगे जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट मोड्स है, परफॉर्मेंस, बैलेंस, क्वाइट, कस्टम। हम यहाँ पे जितने भी गेम टेस्ट करने वाले हैं वो परफॉर्मेंस मोड के ऊपर करने वाले हैं। एंड यहाँ पे GPU overclock का ऑप्शन भी मिलता है, नेटवर्क बूस्ट का ऑप्शन मिलता है, टच पैड आप लॉक कर सकते हो, रैपिड चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी काफी सारी चीजें जो अपने लैपटॉप में ट्वीक वगैरह कर सकते हो। और एक चीज आपको स्पेशली बता दूं, इसके अंदर हमारे को कस्टम मोड भी मिलेगा। कस्टम मोड के अंदर हम इसकी फैन स्पीड को ट्वीक कर सकते हैं एंड यहाँ पे उसके ऊपर मोड्स वगैरह भी अप्लाई कर सकते हैं। जिस टाइप की आप यूसेज करो उस हिसाब से कुछ कस्टमाइजेशन करनी हो, थोड़ा एकदम फुल बूस्ट देना हो अपने लैपटॉप को, तो कस्टम मोड में हो जाएगा। और यहाँ पे जो Speaker है 2-2 वॉट के दो Speaker मिलते हैं, डाउन फायरिंग वाले Speaker हैं एंड Speaker की क्वालिटी भाई डिसेंट है, बहुत मतलब एवरेज एवरेज सी आवाज है, बहुत ही ज्यादा लाउड नहीं है, बहुत ही ऐसे मतलब कम भी नहीं है, बस ठीक ठाक मान सकते हो आप इसको।
ऐसी कुछ इसकी वेबकैम की क्वालिटी है, माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है और वेबकैम हमारा 1080p वाला है, तो थोड़ा सा रेजोल्यूशन आपको ज्यादा मिलेगा, यूजुअली 720p मिलता है।
बाकी क्वालिटी कैसी लगी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, माइक की भी और वेबकैम की भी।
एंड भाई इस लैपटॉप में हमारे को 60 what our की बैटरी मिलती है, जो कि ठीक ठाक साइड है। अगर आप बेसिक यूसेज करोगे ना 50% स्क्रीन ब्राइटनेस पे और बाकी पावर सेवर मोड लगा दोगे वेंटेज में जाके, तो आपको 3 to 4 hours का बैकअप ये दे देगी। तो बैकअप की ज्यादा उम्मीद मत करना, मैं बिल्कुल बेसिक यूसेज बता रहा हूँ, लाइक यूट्यूब चला लिया, मल्टीटास्किंग कर ली। जैसे जैसे आपका यूसेज बढ़ेगा आपका बैटरी बैकअप और कम हो सकता है। और बाकी रैपिड चार्जिंग को सपोर्ट करता है, Lenovo Vantage में जाके आप उसको टर्न ऑन कर सकते हो। रैपिड चार्जिंग में 1 घंटा आप इसको चार्ज करोगे तो 80% ये चार्ज हो जाएगा, जो कि काफी सही है, मतलब अगर लैपटॉप के हिसाब से देखे तो। बाकी 140 वॉट की टाइप सी चार्जिंग तो ये सपोर्ट करता ही है। एंड भाई अब जरा परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं, बेंचमार्क्स के नंबरों पर नजर मार लेते हैं। Ryzen 7 7840HS भाई अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पे Cinebench R23 के स्कोर्स देखो भाई, 17,000 मल्टी कोर स्कोर निकाल के देखे and single core 1755। Geekbench 6 के स्कोर्स भी अगर आप देखोगे तो भाई 11,000 मल्टी कोर, 2500 सिंगल कोर। उसके बाद हमने 3D mark time spy निकाल के देखा, 3D mark time spy में CPU score आप देखो क्या बढ़िया निकाल के दे रहा है। और यहाँ पे ग्राफिक्स स्कोर अगर आप देखोगे तो 5722 मिलता है and total score 6195। PC mark 10 हमने निकाला, 7000 के आसपास स्कोर निकाल के दे गया। और भाई ब्लेंडर बेंचमार्क भी हमने निकाला, ब्लेंडर बेंचमार्क आप देख सकते हो 1325 स्कोर है। अब सबसे पहले तो आपको वो डाउट दूर करता हूं जिनके दिमाग में है कि 3060 और 3050 6GB वाला वो सेम है, क्योंकि दोनों 6GB graphic card है। यहाँ पे आप अपने सामने 3D mark time spy का बेंचमार्क देखो, लेफ्ट साइड में मार दो Lenovo LOQ का बेंचमार्क है जिसका GPU score 5722 है और राइट साइड में Acer Nitro 5 है 3060, ये भी 95 वॉट वाला, यानी कि दोनों 95 वॉट वाले हैं, दोनों 6GB है। लेकिन RTX 3060 का आप स्कोर देखो 7495 निकल के आता है, यानी कि जो 3060 है वो प्रोडक्टिविटी में और गेमिंग में ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा इस वाले 3050 से, भले ही दोनों 6GB वाले हो। ये वाला जो 3050 है ये 4GB वाले 3050 और 3050 Ti से बेटर परफॉर्म करेगा, बट 3060 से बेटर परफॉर्म नहीं करेगा। एंड जब 3060 से बेटर परफॉर्म नहीं कर रहा तो 4050 से तो डेफिनेटली बेटर परफॉर्म नहीं करेगा। तो इस वाले 3050 को 4050 से कंपेयर मत करना, 4050 अपनी जगह अलग ही लेवल पे परफॉर्म करता है। अगर आपका बजट 4050 वाले लैपटॉप का है तो वो ही लेना। एंड अब जरा रियल लाइफ वाली बातें कर लेते हैं। भाई 4K 60 FPS level की वीडियो एडिटिंग मक्खन ही हैंडल कर लेता है भाई, क्योंकि मल्टी कोर स्कोर इतना बढ़िया निकल के आ रहा है। आप अगर स्टूडेंट हो, आपको कोडिंग वगैरह करनी है, मल्टीटास्किंग करनी है, ये लैपटॉप किसी भी लेवल पे कोई दिक्कत नहीं करने वाला। अगर आप गेमिंग करते हो, गेमिंग के साथ साथ लाइव स्ट्रीमिंग आपको करनी है सिंगल पीसी वाली, तो वो भी भाई आराम से हैंडल कर जाएगा। इसका जीपीयू भी अच्छा खासा पावरफुल है एंड सीपीयू भी तगड़ा है। एंड उसके बाद आते हैं वो वाले लोग जो 3D modelling, graphics या फिर आर्किटेक्चर, इंटीरियर डिजाइनिंग के काम करते हैं, तो इसका जो जीपीयू है वो ज्यादा पावरफुल नहीं है। यहाँ पे आपने ब्लेंडर बेंचमार्क के स्कोर भी देखे 1325 निकल गया है। तो आप इस पर काम तो कर लोगे, लेकिन एंट्री लेवल वाले जैसे जैसे आपके प्रोजेक्ट्स बड़े होंगे या फिर आप ज्यादा हाई टेक्सचर्स पे, ज्यादा एलिमेंटिंग पे काम करोगे तो आपका सिस्टम लैग होने लगेगा। इसका ग्राफिक्स कार्ड इतना पावरफुल नहीं है। एंड जब ग्राफिक्स कार्ड की बात चली रही है, ग्राफिक्स कार्ड की पावर को नापने के लिए करें हमने इसके अंदर सारे गेम जो हम यूजुअली टेस्ट करते हैं। आप गेम टेस्ट पे नजर मारो, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले वैलोरेंट से, और यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा है हाई पे, बाकी सारी सेटिंग्स आप देख सकते हो। एंड जैसे कि वैलोरेंट हमारा सीपीयू इंटेंसिव गेम है और यहाँ पे सीपीयू अच्छा खासा है, तो आराम से हमारे को 270, 280, 300 FPS यहाँ पे मिल रहा है। उसके अलावा जो सीपीयू के टेम्परेचर्स है ना वो मेरे को थोड़े हायर साइड लगे, because 40-45 what ये पावर ड्रॉ कर रहा है और यहाँ पे टेम्परेचर्स 83 डिग्री जा चुके हैं, जबकि गेम प्ले जस्ट अभी शुरू करा है, अभी आगे और गेम टेस्ट भी होंगे। बाकी परफॉर्मेंस तो बढ़िया दे रहा है और स्टैट्स सारे आपके सामने हैं ही। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं GTA 5 और यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा है वेरी हाई पे, जो बाय डिफॉल्ट ये उठा ही लेता है। और यहाँ पे वेरी हाई सेटिंग्स पे आराम से हमारे को 120 130 FPS के आसपास मिल रहे हैं। बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने। एंड यहाँ पे CPU की पावर ड्रॉ 50 what से ऊपर गई और टेम्परेचर्स भाई 88-90 डिग्रीज तक CPU के। इंटेल वाला वेरिएंट जब हमने रिव्यू किया था उसके अंदर CPU के टेम्परेचर सही थे, लेकिन उसके अंदर CPU की वॉटेज भी कम ड्रॉ हो रही थी। यहाँ पे वॉटेज ज्यादा ड्रॉ हो रही है तो गर्म भी हो रहा है। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं फार क्राई 6 और यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है हमने अल्ट्रा पे और यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी हमने अपस्केलिंग मेथड यहाँ पे यूज नहीं करा हुआ। एंड फार क्राई 6 में भी भाई बढ़िया FPS मिल रहा है। 1080p पे हमारे को अल्ट्रा सेटिंग्स पे 70 to 80 FPS के आसपास, 6GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है, 4.6 GB के आसपास देखो यूज हो रहा है। एंड यहाँ पे जो TGP है वो भी अच्छी खासी 80 वॉट तक जा रही है और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने हैं। और गेमिंग में अच्छी परफॉर्मेंस होने का एक और रीजन भी है 16 GB DDR5 RAM, तो इस चीज का आप ध्यान रखना। Then we tested God of War और यहाँ पे ग्राफिक्स सेटिंग्स को रखा हमने अल्ट्रा पे एंड यहाँ पे हमारे को DLSS का सपोर्ट मिलता है जो हमने राइट साइड में क्वालिटी में रखा है, लेफ्ट साइड में हमारा ऑफ है। एंड यहाँ पे हमारे को एवरेज 50 to 60 FPS के आसपास मिल रहे हैं दोनों कंडीशन में, जिसमें DLSS on और ऑफ है। और यहाँ पे CPU ज्यादा पावर ड्रॉ नहीं कर रहा है, उसके हिसाब से हमारे टेम्परेचर्स लोअर साइड है एंड GPU के टेम्परेचर्स हायर साइड है। 90 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है एंड 80 डिग्रीज अबव टेम्परेचर जा चुके हैं, लेकिन कोई भी यहाँ पे थ्रॉटलिंग का इशू नहीं है, गेम प्ले की परफॉर्मेंस में कोई ड्रॉप नहीं है। Then we are testing RDR 2, यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है हमने फेवर क्वालिटी यानी कि अल्ट्रा पे, लेफ्ट साइड में DLSS of है, राइट साइड में रखा है क्वालिटी पे। एंड यहाँ पे एज एक्सपेक्टेड हमारे को 50 FPS के आसपास तो भाई देखो मिलने थे। 6GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है, लेकिन मुझे एक डाउट हुआ इसके अंदर ना गेम टेस्ट करते हुए 6GB VRAM पूरी यूज ही नहीं हो रही थी, 4.8 GB के आसपास जा रही थी, वॉटेज यहाँ पे पूरी यूज हो रही थी, लेकिन परफॉर्मेंस फिर भी ठीक निकाल के दे रहा था। और वहीं पर DLSS quality लगाया तो 60 के आसपास FPS मिल ही गए थे। बाकी सारे स्टैट्स आप देख ही सकते हो। उसके बाद हमने टेस्ट किया लास्ट ऑफ अस, सेटिंग्स को रखा हमने यहाँ पे अल्ट्रा पे और यहाँ पे हमारे को DLSS का सपोर्ट भी मिलता है जो राइट साइड पे हमने क्वालिटी में रखा था, लेफ्ट साइड में ऑफ है। एंड यहाँ पे आप परफॉर्मेंस देख सकते हो भाई, अल्ट्रा सेटिंग्स पे भी हमारे को आराम से 45 to 50 FPS मिल रहे हैं और वहीं पे DLSS लगा के भाई 70 FPS के आसपास। लेकिन CPU temperatures भाई मेरे को समझ नहीं आ रहा ये लैपटॉप खराब है या AMD वाले लैपटॉप में दिक्कत है। किसी ने अगर बाय किया हो ना AMD वाला तो मेरे को कमेंट में बताना। 98 डिग्रीज तक जा रहे हैं, क्योंकि पहले वाला लॉक जब किया था उसके अंदर तो ऐसा कुछ इशू आया नहीं था, वॉटेज थोड़ी सी भले ही कम थी लेकिन ये तो बहुत ही ज्यादा है, लाइक GPU के भी और CPU के भी। बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने है। 5 GB VRAM तक यहाँ पे यूज हो रही थी एंड बाकी वॉटेज वगैरह सारी चीजें आपको पता ही है। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं हॉगवर्ट्स लेगेसी, जिसके अंदर राइट साइड में हमने DLSS को क्वालिटी में रखा है, लेफ्ट साइड में ऑफ है। एंड यहाँ पे ग्राफिक सेटिंग्स को हमने रखा है अल्ट्रा पे। एंड यहाँ पे आप गेम प्ले परफॉर्मेंस देख सकते हो, यहाँ पे रॉ परफॉर्मेंस में 30 to 35 FPS मिल रहा है, 5.2 GB के आसपास VRAM यहाँ पे कंज्यूम हो रही है, यानी कि VRAM draw कर रहा है। और वहीं पे DLSS को क्वालिटी पे करने के बाद भाई 60 प्लस FPS मिल रहा है। बाकी सारे स्टार्ट्स आपके सामने है, टेम्परेचर्स वगैरह सब चीजें वो एक बार आप नजर मार लो। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं साइबरपंक, क्योंकि भैया जान निकालनी तो बनती है। राइट साइड में DLSS को क्वालिटी पे रखा था, फ्रेम जनरेशन यहाँ पे नहीं मिलेगा, 3000 सीरीज वाला कार्ड है। एंड सेटिंग्स को यहाँ पे हमने रखा है अल्ट्रा पे, रे ट्रेसिंग अभी इनिशियली मैंने ऑफ रखी थी। एंड यहाँ पे अब GPU की पूरी जान निकली है, 6 GB VRAM पूरी कंज्यूम है एंड 95 what TGP पूरी एकदम ड्रॉ हो रही है। और FPS यहाँ पे आप देख सकते हो 58 to 60 normally मिल रहा है हमारे को रॉ परफॉर्मेंस में, जो कि अच्छी खासी परफॉर्मेंस है। एंड वहीं पर DLSS quality लगाने के बाद 5 to 10 FPS का हमारे को बूस्ट मिल रहा है। और यहाँ पे CPU temperature कम है क्योंकि यहाँ पे CPU की वॉटेज भी कम है, तो यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हो थर्मल्स का। एंड इस लैपटॉप के थर्मल्स के बारे में कुछ कहूंगा नहीं, हो सकता है इस लैपटॉप में इशू हो, हो सकता है कि भाई लैपटॉप के थर्मल्स ही एवरेज हो। तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना जिसने भी AMD वाला बाय किया होगा। तो उसके बाद रखी हमने सेम सेटिंग्स, वही DLSS का सिनेरियो, लेकिन इस बार हमने रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा पे कर दिया था। मैंने कहा थोड़ा देख तो ले किस हिसाब से परफॉर्म करेगा, और यहाँ पे भैया कह रहा ना, रॉ परफॉर्मेंस में हमारे को 10, 12, 15 FPS मिल रहे थे जो ऑब्वियसली प्लेबल नहीं होते। और वहीं पे DLSS को क्वालिटी पे लगाने के बाद भी हमारे को 25 टू 30 FPS के आसपास मिल रहे थे, जो कि प्लेबल मैं कहूंगा होते नहीं है। तो यहाँ पे अगर आपको रे ट्रेसिंग अल्ट्रा के मजे लेने हैं तो आपको भाई सेटिंग्स को गिराना होगा। मैंने यहाँ पे अल्ट्रा सेटिंग्स पे टेस्ट करके दिखाया आपको। उसके बाद स्पाइडरमैन को कैसे भूल सकते हैं, यहाँ पे DLSS quality है राइट साइड में, ग्राफिक सेटिंग्स को वेरी हाई पे रखा है, रे ट्रेसिंग हमने रखी है ऑफ, एंड यहाँ पे अच्छे खासे प्लेबल FPS हमारे को मिल रहे हैं 60 to 70 to 80 FPS दोनों डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में, और बाकी सारे स्टार्ट्स आपके सामने है। उसके बाद रखी हमने सेम सेटिंग्स, वही DLSS का सिनेरियो, लेकिन इस बार रे ट्रेसिंग को हमने हाई पे कर दिया था। और यहाँ पे रे ट्रेसिंग को हाई पे करने के बाद भी हमारे को प्लेबल FPS मिल रहा है लाइक 40 to 50, लेकिन CPU temperatures भाई डराने वाले हैं, 99 डिग्रीज तक जा रहे हैं भाई। मेरे को समझ नहीं आ रहा ऐसा क्यों हो रहा है इस लैपटॉप के अंदर। बाकी एक चीज मैं कहूंगा, इतने ज्यादा टेम्परेचर्स के बाद भी एज सच कोई थ्रॉटलिंग का या फिर परफॉर्मेंस में कोई इशू नहीं आ रहा। तो थर्मल्स के लिए मैं कहूंगा कमेंट सेक्शन में आप देख लेना, जो लोग यूज कर रहे हैं इस लैपटॉप को, क्या उनके थॉट्स हैं, क्या वो फील कर रहे हैं, क्या उनके लैपटॉप के टेम्परेचर्स हैं, वो चीज जरूर मैच करनी जरूरी है। मैं इसके ऊपर टिप्पणी अभी नहीं दूंगा। <laughs> Then last game in the list, यहाँ पे टेस्ट करें Call of Duty Warzone 2.0, and यहाँ पे क्वालिटी को रखा है एक्सट्रीम पे, DLSS को रखा है क्वालिटी पे राइट साइड में, लेफ्ट साइड में हमारी रॉ परफॉर्मेंस है। और यहाँ पे भी हमारे को अच्छे खासे प्लेबल FPS मिल रहे हैं, लाइक 70, 75, 80 FPS के आसपास DLSS में, और 60, 65 एवरेज FPS हमारे को रॉ परफॉर्मेंस में मिल रहे हैं, जो कि सही है, प्लेबल है। बाकी ये एक्सट्रीम सेटिंग्स है, सेटिंग्स आप गिराओगे तो इससे बेटर परफॉर्मेंस निकाल सकते हो। मैंने आपको मतलब पीक दिखा दिया। तो भाई ये था मेरी तरफ से Lenovo LOQ 3050 वाले का पूरा रिव्यू। एंड यहीं पे बात कर लेते हैं इस लैपटॉप के थोड़े से कंपटीशन के बारे में। ये लैपटॉप आपको 88-85,000 का मिल जाएगा आज की रेट में, क्योंकि sale भी आने वाली है, sale में प्राइस इसका कम होगा। इसी प्राइस पॉइंट पे आपको एक Acer Nitro 5 भी मिल जाएगा जो 4050 के साथ आता है, i7 12650H, और उसके अंदर 4050 फुल्ली पावर्ड वाला है, 140 वॉट. साथ में उसके अंदर आपको DDR5 RAM भी मिल जाएगी। तो अगर आपको ज्यादा पावरफुल GPU चाहिए भाई 4050 140 वॉट वाला इससे डेफिनेटली बेटर है। गेमिंग में भी अच्छा परफॉर्म करेगा, वहां पे प्रोडक्टिव टास्क में अच्छा परफॉर्म करेगा। जो 3D modelling, rendering, After Effects, architecture वाले लोगों को मैं हमेशा बताता हूं ना, उन लोगों के लिए वो वाला लैपटॉप ज्यादा बेटर है। उस लैपटॉप के अंदर आपको दो ड्रॉबैक मिलेंगे इसके कंपैरिजन में। एक तो ब्राइटनेस निट्स का, इसकी ब्राइटनेस ज्यादा है, उसकी ब्राइटनेस कम है, वो सब्जेक्टिव हो सकता है, आप खुद डिसाइड कर लेना। दूसरा CPU की परफॉर्मेंस, इसकी CPU की मल्टी कोर परफॉर्मेंस ज्यादा है, उस वाले की मल्टी कोर परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम मिलेगी इसके कंपैरिजन में। सिंगल कोर परफॉर्मेंस सेम है, तो अगर आप गेमिंग करोगे उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्रोडक्टिव टास्क में उसका CPU कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लैक कर सकता है इसके कंपैरिजन में, ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत। तो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो कि आपको ये वाला लैपटॉप लेना है या वो वाला लैपटॉप लेना है, सेम प्राइस पे मिलेंगे। और एक इसके कंपैरिजन में एक लैपटॉप नाइट्रो V भी आ जाएगा जो हमारा 80,000 के अंडर चल रहा है, i5 13 generation processor के साथ आता है, 4050 मिलेगा, 75 वॉट वाला, जो कि बेटर परफॉर्म करेगा इसके 3050 से। प्रोसेसर ऑब्वियसली इसका बेटर है जो मैं रिव्यू कर रहा हूं। अगर आप i5 12 generation वाले लॉक से कंपैरिजन मांगोगे तो भाई नाइट्रो V ही बेटर है। नाइट्रो V के अंदर भी आपको DDR5 RAM मिलती है, और जो नाइट्रो V series है ना वो फुल फ्लेजेड गेमिंग सीरीज नहीं है, तो अगर आपको हल्का चाहिए तो नाइट्रो V15 के लिए जा सकते हो, उसका भी रिव्यू है हमारे चैनल पे। तो अगर लॉक के i5 12 generation 3050 वाले से कंपेयर करते हैं तो नाइट्रो V15 better है, बट अगर इससे कंपेयर करते हैं भाई इसका CPU better है, लेकिन ये महंगा भी है, 88,000 का चल रहा है जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो बस यही था मेरी तरफ से Lenovo LOQ। And भाई अगर आपको लैपटॉप पसंद आया तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप जाके बाय कर सकते हो। एक चीज के बारे में मेरे को भाई थोड़ा सा डाउट है इसके थर्मल्स को लेके, क्योंकि Lenovo LOQ i7 13 generation वाला हमने रिव्यू किया था, उसके थर्मल्स बहुत बढ़िया थे, ये पता नहीं इतना गर्म क्यों हो रहा है। हो सकता है मेरे यूनिट में कोई इशू हो, एक बार कमेंट सेक्शन देख लेना। किसी और ने AMD वाला बाय किया हो तो भाई कमेंट सेक्शन में लिख देना, तुम लोगों की आपस में हेल्प हो जाएगी जानने में कि भाई एक्चुअल ये ऐसा ही परफॉर्म करता है या फिर इसके अंदर कोई दिक्कत है। बाकी आपको कैसा लगा है लैपटॉप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। 3050 6GB वाला किस तरीके से परफॉर्म करता है, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी वो भी बता सकते हो। पसंद आई वीडियो लाइक मार देना, पहली बार आओ सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।